दोस्तों reliance power की बात करें तो फाइनली स्टॉक 40 को क्रॉस कर चुका है। अब आप देख सकते हो कि ये इसका 52 वीक का एक फ्रेश हाई है। इससे पहले 38 का हाई बना था पिछले दिनों, जब न्यूज निकल कर आई थी कि अदानी ग्रुप reliance power का विदर्भ पावर प्लांट का अधिग्रहण कर सकते हैं। इस खबर ने पॉजिटिव माहौल बनाया। 29 से स्टॉक दौड़ते हुए 38 तक चला गया, लेकिन उस दिन खबर निकल कर आई कि अनिल अंबानी के ऊपर सेबी की तरफ से एक बड़ी कार्रवाई की गई है। उनके ऊपर 25 करोड़ का जुर्माना और 5 साल के लिए मार्केट में बैन लगा दिया गया। उस खबर ने माहौल बिगाड़ा और उसी दिन लग गया लोअर सर्किट और फिर लगातार गिरते हुए स्टॉक फिर 29 के आसपास आ गया। और अब देख सकते हो कि ये 29 से दौड़ते हुए स्टॉक 40 को टच कर चुका है। और यहाँ पे है बहुत बड़ी गुड न्यूज, कंपनी की तरफ से जो बोर्ड मीटिंग में एक बड़ा फैसला लिया गया है, यहाँ पे फंड रेजिंग होगी। किस तरह से ये पूरा मामला निकल के आ रहा है उसको समझने की कोशिश करेंगे और क्या इस लेवल पे अब reliance power में खरीदारी कर लेनी चाहिए, क्योंकि स्टॉक वाकई में सस्ता है। इसका आईपीओ ही कंपनी ने 500 में लाया था, वो भी 2008 में। उस समय सेंसेक्स 15,000 के आसपास था, इस समय सेंसेक्स 85,000 को क्रॉस कर चुका है। क्या निवेश करना चाहिए, जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले reliance power के कारोबार की बात कर ले तो आज आपको बिल्कुल ट्रेडिंग होती हुई दिखाई नहीं देगी, यानी डायरेक्ट अपर सर्किट पर ही शुरुआत हुई 5% की सर्किट के साथ और इसके पीछे वजह ज़बरदस्त खरीदारी। यहाँ पे देखो कि लोगों का रुझान पॉजिटिव हो चुका है क्योंकि लगातार एक के बाद खबरें पॉजिटिव निकल के आ रही है। अब इसकी परफॉर्मेंस देखें तो पिछले 10 सालों में जिसने निवेश किया उसको तो अभी 44% का लॉस हो रहा है, यानी वो अभी भी भयंकर लॉस में जरूर है। लेकिन पिछले 5 सालों में कोविड काल में जिसने निवेश किया है उसको इस स्टॉक ने मालामाल कर दिया है। 1330% का बम्पर रिटर्न दिया है, एक रुपये के आसपास स्टॉक आ गया था और तब से लगातार reliance power पे हमारे वीडियो बनी रहे। आपको ये भी पता होगा कि reliance power और रिलायंस कम्युनिकेशन लगभग दोनों ही एक ही प्राइस में मिल रहे थे और मैंने आपको लगातार बोला था कि रिलायंस कम्युनिकेशन का जो भी आपका इन्वेस्टमेंट है उसको reliance power में शिफ्ट कर दे। आप देख सकते हो काफ़ी लोगों ने उस बात को मान के ये किया, आज वो बहुत ज़्यादा प्रॉफिट में। रिलायंस कम्युनिकेशन आज भी वही का वही है। पिछले दो सालों में इसने 137% का पॉजिटिव रिटर्न दिया है और पिछले एक साल में देखें तो 111% का इसने पॉजिटिव रिटर्न दिया है, यानी पिछले एक साल पहले भी जिसने निवेश किया उसका इन्वेस्टमेंट डबल से ज़्यादा हुआ है। पिछले छः महीनों में यहाँ पे 52% की शानदार तेजी बनी है और पिछले एक महीने में 16% दौड़ा है। लेकिन पिछले एक सप्ताह में जिसने निवेश किया उसको 29% का ज़बरदस्त रिटर्न मिला है। सीधा स्टॉक 29 से 40 तक चला गया, वन डे के हिसाब से 5% की तेजी है, यानी ओवरऑल देखें तो बेहतर प्रदर्शन किया है। और यहाँ पे देख सकते हो कंपनी ने एक्सचेंज को जानकारी दी है फाइलिंग के माध्यम से कि हम आपको सूचित करते हैं कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की बैठक 23 दिसंबर 2024 को हुई है, जिसमें 46 करोड़ 20 लाख इक्विटी शेयर या फिर वारंट को 30 रुपीज़ पर शेयर की प्राइस के हिसाब से जारी करने की मंजूरी दे दी, यानी तैंतीस रुपये के हिसाब से ये वारंट्स जारी किए जाएंगे, जिसका जो कुल मूल्य निकल के आ रहा है वो है one thousand five hundred twenty four point six zero crore. ये इशू प्राइस सोमवार के एनएससी के बंद भाव 38.15 से 13% डिस्काउंट पे कंपनी ने दिया है। फाइनेंशियल जो इशू जारी किए इसके माध्यम से रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड अब 600 करोड़ रुपए का निवेश करेंगे और अपनी हिस्सेदारी बढ़ा देंगे reliance power में। अन्य निवेशकों में देखें तो आपको ऑथम इन्वेस्टमेंट इन्वेस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड और संथन फाइनेंशियल एडवाइजरी सर्विस लिमिटेड भी इसमें निवेश करने जा रहे हैं। यानी आप देखें तो ये रिलायंस ग्रुप की ही जो कंपनी, आपको पता रिलायंस इंफ्रा की सब्सिडी कंपनी है, तो रिलायंस इंफ्रा इसमें अपनी हिस्सेदारी बढ़ा रहे हैं और साथ में दो बड़े जो इन्वेस्टर हैं जो लगातार reliance power पे भरोसा करके निवेश करें, वो ऑथम इन्वेस्टमेंट और यहाँ पे संतान फाइनेंशियल एडवाइजरी भी यहाँ पे निवेश करने जा रहे हैं और वो अपनी स्टेक बढ़ाएंगे। तो प्रस्तावित इशू की आय का उपयोग व्यापार ऑपरेशन को बढ़ाने, सहायक कंपनियों के संयुक्त उपक्रमों में निवेश करने, कर्ज कम करने, सामान्य कॉरपोरेट उद्देश्यों को पूरा करने के लिए किया जाएगा। यानी इस फंड का इस्तेमाल पूरी तरह से करके कंपनी को और मजबूत किया जाएगा। पिछले सप्ताह कंपनी ने 3872.04 करोड़ रुपए के अपने कर्जदारों के लिए विदर्भ पावर यानी VIPL के लिए गारंटी संबंधी दायित्वों का जो दायित्व है उसका निपटारा करने की घोषणा की थी, जिसके कारण शेयर की प्राइस में तेजी आई थी। इसके अतिरिक्त कंपनी सूचित किया कि उसने CFM asset reconstruction company के साथ में सभी विवादों का समाधान भी कर लिया है। VIPL के 100% शेयर CFM को गारंटी रिलीज और डिस्चार्ज के लिए गिरवी रखे गए। तो एक तरह से देखें तो एक के बाद एक सारी जो प्रॉब्लम है उसका निपटारा होता हुआ दिखाई दे रहा है। यहाँ पे reliance power लिमिटेड की बात करें तो अनिल धीरूभाई अंबानी ग्रुप की कंपनी का हिस्सा है। रिलायंस एनर्जी जनरेशन लिमिटेड के नाम से पहले इसको जाना जाता था। वर्तमान में कंपनी के सीईओ के राजा गोपाल है। 2 मई 2018 से इस पद पर है। पहले reliance power मुंबई के उपनगरों में बिजली को सप्लाई करने का ही एक काम करते, लेकिन 2017 में उन्होंने मुंबई ऑपरेशन को अदानी पावर को बेच दिया था और अब वो अदानी के पास है। यहाँ पे इनका एक और बड़ा अचीवमेंट देखें तो reliance power को अभी recently solar energy corporation of India की तरफ से देखें तो 500 मेगावाट का एक, एक ऑक्शन के माध्यम से बैटरी एनर्जी स्टोरेज का प्रोजेक्ट मिल चुका है। यानी कंपनी एनर्जी स्टोरेज में भी तेज़ी से अपने कारोबार को आगे बढ़ाएगी। इससे पहले कंपनी सोलर और विंड प्रोजेक्ट तो कर ही रही है और कंपनी का डिस्ट्रीब्यूशन का बिजनेस भी है, तो कंपनी ग्रीन एनर्जी और जो परंपरागत ऊर्जा दोनों में ही तेज़ी से अपने कारोबार को आगे बढ़ा रही है और आने वाले समय में ये कंपनी कमाल कर सकती है, क्योंकि कंपनी पूरी तरह से अब डेट फ्री हो चुकी है, सारे के सारे कर्ज के निपटारे हो चुके हैं। तो ये ऑक्शन 11 सितंबर को हुआ था और इसमें देख सकते हो कि टेंडर जो जारी किया गया था उसमें बीड के माध्यम से इन्होंने उस टेंडर को जीता है और आने वाले समय जिस तरह से अब आप देखें इनके अनुभव के दम पे ये कारोबार में तेज़ी से आगे बढ़ सकते हैं। यहाँ तक कि अगर आप देखें तो अनिल अंबानी की कंपनियों के ऊपर अदानी ग्रुप की भी इस समय दिलचस्पी है और देख सकते हो कि इनका जो नागपुर का बूटी बोरी का 600 मेगावाट का जो पावर प्लांट है उसको वो खरीदना चाहते हैं और अब इन्होंने वीआईपीएल के साथ में निपटारा कर लिया है, तो वो डायरेक्ट अब आप देख सकते हो कि वो डील कर सकते हैं अनिल अंबानी के साथ में। और ये अगर पावर प्लांट ये उसको दे देते हैं तो आप समझ सकते हो कि काफ़ी बड़ी एक रकम मिल सकती है अनिल अंबानी को, जिसका वो इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी अदानी की तरफ से भी इनको एक बेनिफिट मिलता हुआ दिखाई दे सकता है। अब हमारे सामने क्वार्टर टू आने वाला है, महीना खत्म होने वाला है। अब बात करें कंपनी के सेल्स की कैसी संभावना रही है, तो सेल्स थोड़ा डाउन हुआ जरूर। आप देखें सितंबर 2023 में 2052 करोड़ के आसपास था, जो जून में 1992 करोड़ के आसपास रहा। वैसे ये देखो कि कंपनी का सेल्स तो गिरा, लेकिन सामने खर्च थोड़ा सा बढ़ गया। 1320 करोड़ का टोटल खर्च था सितंबर 2023 में, जो जून में 1342 करोड़ तक पहुंच गया। इसके अलावा कंपनी को ऑपरेटिंग प्रॉफिट में थोड़ी कमी आई थी। सितंबर 2023 में 732 करोड़ के आसपास थी, जो जून में 651 करोड़ के आसपास थी। लेकिन आपको ये भी ध्यान रखना चाहिए कि मार्च में तो मात्र 186 करोड़ का ही ऑपरेटिंग प्रॉफिट था, उसके मुकाबले ज़बरदस्त बढ़ा है, यानी जून बेहतर रहा है। आने वाले समय और भी शानदार प्रदर्शन करते हुए दिखाई दे सकते हैं। सितंबर 2023 में कंपनी की 170 करोड़ की अदर इनकम थी और जून 2024 में मात्र ये 77 करोड़ के आसपास थी, यानी अदर इनकम कम हुई है, जिसकी वजह से देखें तो ये अदर इनकम बढ़ती तो जो कंपनी का थोड़ा बहुत लॉस है वो भी नहीं दिखाई देता इस बार। यहाँ पे देख सकते हो कि प्रॉफिट बिफोर टैक्स में 138 करोड़ का लॉस था सितंबर 2023 में, और ये दिसंबर बढ़ के 1048 करोड़ तक पहुँच गया था। मार्च में घट के 444 करोड़ तक आ गया और जून में मात्र 73 करोड़ का ही लॉस था, यानी कंपनी का जो लॉस है वो लगातार कम हुआ है, 73 करोड़ के आसपास है, टू डिजिट में आ चुका है। अब नेट प्रॉफिट की बात कर ले तो सितंबर 2023 में 238 करोड़ का लॉस था, दिसंबर में भारी भरकम लॉस हुआ था, करीब 1137 करोड़ का लॉस, और मार्च में ये थोड़ा सा घट के 398 करोड़ के आसपास लॉस रह गया। इस बार जून में मात्र 98 करोड़ का ही लॉस था और इस बार आशा है कि कंपनी प्रॉफिट बताएगी और अगर ऐसा होगा तो शेयर की प्राइस भी बढ़ेगी। यहाँ पे कंपनी का नेट कैश फ्लो भी बढ़ा है। मार्च 2023 में मात्र 46 करोड़ के आसपास था कैश फ्लो, जो मार्च 2024 में 248 करोड़ तक पहुंच गया है। ये सारी बातें साबित करी है कि reliance power में अब बुरा वक्त खत्म हो चुका है, आने वाले समय ये बेहतर कर सकता है। लॉन्ग टर्म का नजरिया लेकर निवेश के बारे में सोचना चाहिए इस समय। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बड़े ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.